आज की इस वीडियो में दो सिक्के के बारे में मैं आपको बताऊंगा। एक है पाँच रुपए के एक सिक्का स्टील का और एक रुपए का एक सिक्का स्टील का। दोनों ही कॉमेमोरेटिव सिक्के हैं और इससे पहले भी मैंने इस पाँच रुपये और इस एक रुपये के सिक्के के बारे में वीडियो बनाया था, लेकिन वो बहुत पहले, प्राइस उस समय अलग था। आज प्राइस ऊपर गया है या फिर नीचे आया है, इसी का जो अपडेट है वो मैं आपको दूंगा। दोनों ही सिक्के रेयर और स्कैच कैटेगरी में आता है। साइड स्क्रीन में ये जो वीडियो का थंबनेल आप देख रहे हैं, इस वीडियो का लिंक अगर अभी भी आप तक नहीं पहुंचा है, मतलब नोटिफिकेशन अगर अभी भी आप तक नहीं पहुंचा है, तो इस वीडियो का जो लिंक है आज के इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में पिन किया हुआ मैं दे दूंगा। आप उस लिंक पर क्लिक करके इस वीडियो को देख सकते हैं, कहीं पर सर्च करने की और ढूंढने की ज़रूरत नहीं है। दोस्तों ये वीडियो भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ज़रूर शुरू से एंड तक देखिए। मैं हूं दीप और आप देख रहे हैं आपका अपना सबसे पसंदीदा न्यूमिस्मेटिक चैनल numispage. तो सबसे पहले हम जानेंगे पाँच रुपए के इस स्टील के कॉमेमोरेटिव सिक्के के बारे में। ये जो सिक्का है, इस सिक्के का थीम जो है वो है Dandi March. Dandi March सिक्का पाँच रुपए के दो अलग-अलग मेटल में आता है। एक है कॉपर निकल में और दूसरा है स्टेनलेस स्टील में। आज हम बात करेंगे स्टेनलेस स्टील के सिक्के के बारे में। ध्यान से आप इस सिक्के का रिवर्स साइड देखिए। फिर से मैं बोल रहा हूं, ये जो सिक्का मेरे हाथ में है ये है स्टील के सिक्के। ध्यान से अगर आप देखेंगे तो एकदम सेंटर में है Dandi March का चित्र, पोर्ट्रेट। साइड स्क्रीन में ये साइड स्क्रीन मतलब ये जो कॉइन के साइड में यहाँ पर रिम पर आप देख रहे हैं टिथ वैरायटी या फिर टिथ डिजाइन। यहाँ पर पोर्ट्रेट जो है, पोर्ट्रेट के नीचे देखिए दो डेट 1930 से 2005 और ऊपर है इंग्लिश में देखिए 75 इयर्स ऑफ Dandi March और यहाँ पर भी देखिए दांडी यात्रा के 75 वर्ष हो गया। इस सिक्के का जो एज आता है, यहाँ पर ध्यान दीजिए, ये जो एज आता है स्टील के सिक्के में देखिए सिक्योरिटी एज आता है। स्टील के सिक्के में सिक्योरिटी एज ज़्यादातर कॉइन पे देखा, देखने को नहीं मिलता है। अगर इसके अलावा प्लेन एज या फिर मिलेड एज या फिर रीडेड एज आपको मिलता है इस सिक्के का, तो नॉर्मल वैल्यू अगर एज ए एग्जाम्पल मान लेते हैं पचास रुपये है, तो इस एज वैरायटी के कारण, फिर से मैं रिपीट कर रहा हूं, एज वैरायटी नॉर्मल ये जो सिक्का है मेरे हाथ में देख रहे हैं ये है नॉर्मल एज। ये जो आप देख रहे हैं सिक्योरिटी एज, नॉर्मल एज। अगर प्लेन एज होता है, रीडेड एज होता है, प्लेन एज और या फिर मिलेड एज होता है, तो अगर पचास रुपये नॉर्मल एज का वैल्यू का कीमत है तो उससे काफ़ी ज़्यादा, लगभग डबल आपको मिल सकता है। कॉइन के कंडीशन कैसा है उसके ऊपर। अब जो ओवरसाइड का डिजाइन, अशोका लाइन कैपिटल सत्यमेव जयते, डिनोमिनेशन 5, भारत रुपए हिंदी में, इंडिया rupees इंग्लिश में हो गया।
अब दोस्तों इस सिक्के के फिर से हम रिवर्स साइड देखते हैं। ये आप रिवर्स साइड देख रहे हैं स्टील के सिक्के। अब साइड स्क्रीन में देखिए एक और यही dandi March का एक सिक्का आया है, आप देख रहे हैं इस सिक्के का ये भी रिवर्स साइड है, लेकिन दोनों सिक्के के रिवर्स साइड में देखिए थोड़ा सा डिफरेंस है। डिफरेंस क्या है, इस सिक्के के जो ये जो dandi March जो पोर्ट्रेट है ये प्लेन है, लेकिन इस सिक्के में देखिए जो dandi March पोर्ट्रेट पोर्ट्रेट है, पोर्ट्रेट के देखिए एकदम सेंटर के ऊपर, पोर्ट्रेट के ऊपर देखिए लिखा हुआ है ई एक्स पी। ये भी स्टील का, ये भी स्टील का, इसमें कुछ भी लिखा हुआ नहीं है सेंटर में, लेकिन यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है ई एक्स पी, मतलब ये जो सिक्का है ये है, ये ई एक्स पी का मतलब है एक्सपेरिमेंटल Coin. Coin बनने से पहले कुछ सिक्के को मिंट करके छाप के टेस्ट किया जाता है, उसे कहा जाता है एक्सपेरिमेंटल Coin. और ऐसे सिक्के को सर्कुलेशन में छोड़ा नहीं जाता है, सर्कुलेशन में नहीं दिया जाता है, रखा जाता है कलेक्शन के लिए। और ऐसे जो जब डिजाइन बन जाता है तब ऐसे सिक्के मिंट होते हैं, उसके बाद ऐसे प्लेन सिक्के सर्कुलेशन में आता है आपके हमारे हाथों में। लेकिन ये जो ई एक्स पी वाला लिखा हुआ सिक्का है, ध्यान से देखिए, स्क्रीनशॉट भी आप एक लेकर रख सकते हैं। ये जो ई एक्स पी वाला सिक्के इसे कहते हैं एक्सपेरिमेंटल सिक्का, और ऐसे सिक्के बहुत ही कीमती होता है। अगर मैं कहूँ ऐसे एक्सपेरिमेंटल सिक्का जिस जहां पर ई एक्स पी लिखा होता है, यह सिक्का आपको जनरल सर्कुलेशन में मिलेगा तो दोस्तों लाखों में या करोड़ों में शायद एक चांस है आपको सर्कुलेशन में मिलने का। गलती से अगर नहीं आता है तो नहीं मिलेगा। और ज़्यादातर मैंने देखा है सर्कुलेशन में ये सिक्का अभी तक मेरे तो एक्सपीरियंस में ऐसा नहीं आया है कि सर्कुलेशन से ये एक्सपेरिमेंटल वाला सिक्का मिला है। ज़्यादातर कलेक्टर के पास होते हैं जो उसके बाद अगर उन्हें पैसे की ज़रूरत होते हैं तो वो सेल कर देते हैं, तो इसीलिए। और ऐसे जो सिक्के हैं बहुत कीमती होता है। साइड स्क्रीन में आप देख रहे हैं एक सेलर फेसबुक में सेल कर रहे थे, मैंने जब प्राइस पूछा था उन्होंने कहा था सेवन थाउजेंड rupees. देखिए ये भी स्टील का, रिपीट में बार बार कर रहा हूँ, ये भी स्टील का है, मेरे हाथ में ये जो सिक्का है, और साइड स्क्रीन में जो सिक्का है वो भी स्टील का है। फर्क सिर्फ यहाँ पर है, यहाँ पर ई एक्स पी नहीं लिखा है और यहाँ पर ई एक्स पी लिखा है, इसीलिए यूएनसी कंडीशन में ये सिक्का आज की डेट में पचास रुपये और ये सिक्का है आज की डेट में सेवन थाउजेंड rupees. बाकी जो वेट है, डायमीटर है, थिकनेस है, वो दोनों ही सेम है, जैसे इस सिक्के में है और यहाँ पर भी है, और डिजाइन भी सेम है, आप देख सकते हैं। फर्क वहाँ पर है, यहाँ पर कुछ भी नहीं है, प्लेन है और यहाँ पर ई एक्स पी है। एक रुपये का जो सिक्का है वो मेरे पास मेरे कलेक्शन में सिर्फ एक ही सिक्का है और ये सिक्का भी बहुत ही कीमती है आज की डेट में। और ये सिक्का स्टील का पहला सिक्का है एक रुपये में, आप देख सकते हैं international year of the family. Regular जो व्यूअर्स है वो जानते हैं इस सिक्के के बारे में, मैंने पहले भी वीडियो बनाया था, लेकिन पहले मैंने कहा प्राइस उस समय कुछ अलग था और एवरी डे तो कमोडिटी सिक्के का प्राइस ऊपर जा ही रहा है। देखिए हमारे भारत के ये जो सिक्का है मेरे हाथ में, ये है कोलकाता मिंट का सिक्का। यहाँ पर आप देख रहे हैं कोई भी मिंट मार्क नहीं है, आप देख रहे हैं, ध्यान से थोड़ा सा देखिए। और अगर और भी अगर जूम करता हूँ तो शायद यहाँ पर एक मिंट मार्क है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, शायद ये बॉम्बे मिंट का या फिर शायद नोएडा हो सकता है, लेकिन नोएडा नहीं है। नोएडा मिंट का अगर ये सिक्का होता है फैमिली वाला तो ये जो एज होता है, यहाँ पर एक ध्यान दीजिए, ये जो एज होता है नोएडा मिंट के सिक्के का, ये प्लेन एज होता है, लेकिन या तो ये बॉम्बे मिंट का है शायद, क्योंकि देखिए यहाँ पर एक ध्यान से आप देखिए तो यहाँ पर देखिए एक मिंट मार्क शायद नज़र में आ रहा है जो है बॉम्बे मिंट का मिंट मार्क। फिर से मैं बोल रहा हूँ, अगर नोएडा मिंट होता तो ये जो एज आप मिलेट एज देख रहे हैं ये प्लेन एज होता। नोएडा मिंट का जो सिक्का है वो मैं कलेक्ट करने की कोशिश कर रहा हूँ, थोड़ा सा अगर सस्ते में मिले तो बहुत ढूंढ रहा हूँ लेकिन मिल नहीं रहा है। नोएडा मिंट का बस एक ही सिक्का है मेरे पास। यहाँ पर आप देखिए, मैं अगर जूम करूँगा मेरे कलेक्शन में, यहाँ पर आप देख सकते हैं, देखिए नोएडा मिंट का सिर्फ एक ही, देखिए यहाँ पर एक बिग साइज में डॉट मिंट मार्क है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। शायद पिक्चर उतना क्लियर नहीं है लेकिन फिर भी यहाँ पर देखिए नोएडा मिंट का डॉट मिंट मार्क आप देख रहे हैं। ये सिक्का एक ही मेरे कलेक्शन में है, मैं फिर से कह रहा हूँ, मुझ मैं ढूंढ रहा हूँ ये सिक्का अपने कलेक्शन के लिए, क्योंकि मुझे मालूम है ये सिक्का family international year of the family वाला सिक्का नोएडा मिंट आगे प्राइस और भी ऊपर जाएगा, शायद तीन हज़ार तक आपको देखने को मिल सकता है एक्स्ट्रा फाइन प्लस कंडीशन में, एक्स्ट्रा फाइन से एक्स्ट्रा फाइन प्लस कंडीशन में। यूएनसी में तो बहुत ही ज़्यादा प्राइस होगा, लेकिन extra fine extra fine plus condition भी अच्छा है। सेलर एक फेसबुक में सेल कर रहे थे, साइड स्क्रीन में आप स्क्रीनशॉट देख सकते हैं। तो जब मैंने उनसे प्राइस पूछा था उसका भी स्क्रीनशॉट आप देख सकते हैं। देखिए जो सेलर ने जो बताया वन थाउजेंड थ्री हंड्रेड rupees, तेरह सौ रुपये। जब मैंने ये सिक्का लिया था वो ये कम प्राइस में लिया था, तो थोड़ा सा मैं कोशिश कर रहा हूँ कम प्राइस में। मैं जानता हूँ सिक्के का जो कीमत है वो ऊपर गया है, लेकिन वही मैं कहूँगा कोशिश मैं कर रहा हूँ थोड़ा सा अगर कम प्राइस में मिल जाए तो मैं ये सिक्का ज़रूर अपने कलेक्शन में रखूँगा। मुझे पर्सनली नोएडा मिंट का ये इंटरनेशनल ईयर वाला ये एक रुपया बहुत पसंद है। सिक्के में अगर आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो Coin में अगर आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो ये सिक्का एक बहुत बढ़िया सिक्का है। आप ज़रूर इस सिक्के में इन्वेस्ट कीजिए, आपको फ्यूचर में बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट ज़रूर कीजिए। और ये दोनों सिक्के, अगर कोई भी एक्सपेरिमेंटल सिक्का आपके कलेक्शन में है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझसे ज़रूर शेयर कीजिए, मुझे बहुत ही अच्छा लगेगा। इंटरनेशनल ईयर ऑफ द ये एक रुपया नोएडा मिंट अगर आपके पास है तो भी मुझसे ज़रूर शेयर कीजिए, मुझे बहुत ही अच्छा लगेगा। अगर कोई सवाल है कमेंट बॉक्स में या फिर मुझे मेल कीजिए इस मेल आईडी पर contact at the rate Numispage dot in. मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।